नौरात्र यानी नौराते इन नौरातों और दस दिनों के दोरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौर रूपों की पूजा की जाती है। दसमा दिन तशहरा के नाम से प्रसिद्ध है। नौरात्र वर्ष में चार बार आता है। पौश नौरात्र, चैत्र नौरात्र, आशार नौरात्र और अश्वनी नौरात्र नौरात्र प्रतिपदा से नौमी तक मनाया जाता है नौरात्र के नौरात्र के नौरातों में तीन देवियों दुर्गा का मतलब जीवन के दुख को हटाने वाली अर्थात दुर्गा दुर्गत नाशनी समस्त कश्टों से छुठकारा दिलाने वाली देवी मा दुर्गा सुरूपा नव दुरगा यानि मादुरगा के नव रूप इन नव रूपों में नव आउशदियां भी विराचती हैं माअम्बे के ये नव रूप जो समस्त रोगों से बचाकर जगत का कल्यान करते हैं नवदुर्गा की नव औशदी सोरूपों को सबसे पहले मारकंडी चिकत्सा पध्यदी के रूप में दर्शाया गया और चिकत्सा प्रणाली के इस रहसी को ब्रंभाजी के द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया ऐसा माना जाता है कि ये औशदीया समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली और उनसे बचा रखने के लिए एक कवच का निर्मान करती है इसलिए इसे दुर्गा कवच कहा गया इनके प्रियोग से मनुष्य अकाल मृत्व से बचकर लंभी आयू जीता है तो आईए नव अशदियां जिन्हें नव दुर्गा के रूप में जाना गया हम उनकी बात करेंगे दुतिय ब्रंभचारणी यानि ब्रामभी ब्रामभी नव दुर्गा का तूसरा रूप ब्रंभचारणी है ये आयू और स्मरन शक्ति को बढ़ाने वाली रुधिर विकारों का नाश करन इसलिए ब्रामभी को सरस्वती भी कहा गया है ये मन एवं मस्तिष्क में शक्ति प्रदान करती है और गैस वा अन्य मूत्र संबंधी रोगों की प्रमुक दवा है ये रक्त विकारों को बाहर निकालने में समर्थ आउशदी है अता इन रोगों से पीड़ित व्यक्ति को ब वारे में और बताएंगे आपको क्या हैं देवी चंत्र घंटा के अॉषदीय गुण। यदश्य आपने अभी तक हमारे यूट्वी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि हमारे यूट्वी चैनल को सस्क्राइब करें, लाइक करें और अपने रहे जै मादूर के